नमस्कार दोस्तों, IAS Prep पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। समाज कार्य के प्रथम प्रश्न पत्र के अंतर्गत हम डिस्कस कर रहे हैं सामुदायिक संगठन के बारे में। आज ये सामुदायिक संगठन की कक्षा के तौर पर आज ये अंतिम कक्षा होगी। बाद में आंसर राइटिंग में हम जो भी वर्क करना होगा सब पे करेंगे, तो इस पे भी कर लेंगे। आज हम इसमें दो टॉपिक डिस्कस करेंगे, सामुदायिक संगठन के चरण और सामुदायिक संगठन के अलावा सामुदायिक विकास के बारे में हम थोड़ी सी बात कर लेंगे। कभी-कभी उसके अंतर भी, भी प्रश्न पूछा जाता है, तो अंतर भी हम देख लेंगे। और सामुदायिक संगठन के चरण पे प्रश्न बन सकता है, 15 मार्क्स का प्रश्न भी बन सकता है और आपसे 10 मार्क्स का भी प्रश्न पूछा जा सकता है। वही रहेगा, 15 में 300 और 10 में 200 से 225 तक। तो यहाँ पर हम जो चरणों की बात करने जा रहे हैं ये थोड़ा ज़्यादा शब्दों में कर रहे हैं और तरीका आप सब लोग जानते ही हैं। पहले बताएंगे कि चरण के बारे में थोड़ा सा बता देंगे, कहीं से तुलना कर देंगे वैयक्तिक समाज कार्य से या कहीं से भी आप ग्रुप से या कहीं से भी तुलना कर दीजिए इसको। और उसके बाद में बताइए कि इसमें भी चरण है और सपोर्ट किसी विद्वान का लेके और उसके आधार पर हम कह देंगे कि इन्होंने ऐसा बताया है। यहाँ दो विद्वानों के हिसाब से हम बात कर लेंगे और इसको और बल्कि हम थोड़ा सा और आगे बढ़कर थोड़ी सी तुलना भी इसकी कर लेंगे। आइए देखते हैं। तो यहाँ पर जैसे हमने लिखा है कि व्यक्तिगत समाज कार्य के अभ्यास में चरणों के होने का विचार रखा गया है। जैसे उसी तरह वहां पे चरण क्या थे, आपको याद करिए थोड़ा सा, अध्ययन हम लोगों ने किया था, अध्ययन, निदान और उपचार। मैंने कहा था कि ये लास्ट तक आपके साथ ऐसे चलेगा। तो ये अध्ययन, फिर निदान और उपचार, ये तीन चरण वहां थे ना। ऐसे ही यहाँ पे भी कुछ चरण होंगे। यहाँ पे तीन नहीं होंगे, यहाँ पर तीन से ज़्यादा है। किसी ने छः चरण, सात चरण बताया, किसी ने दस चरण बताया, लेकिन मतलब वही है। जैसे उन चरणों में हम ऐसे बढ़ते थे वैसे भी, वैसे ही यहाँ पर भी हमको आगे बढ़ना है, स्टेप बाय स्टेप। तो ये जो स्टेप्स हैं उसी प्रकार सामुदायिक संगठन की प्रक्रिया में भी हैं। यही चरण सामुदायिक संगठन के अंतर्गत किसी भी सामुदायिक संगठन परियोजना के संदर्भ में प्रमुख चरण माने जाते हैं। अब इसके बारे में हम जैसे लिंडमैन महोदय के बारे में, अगर लिंडमैन महोदय ने इसके बारे में जो बात की थी वो यहाँ पर डिस्कस करें तो इन्होंने 700 सामुदायिक परियोजनाओं का अध्ययन किया, नियर अबाउट 700 सामुदायिक परियोजनाओं का इन्होंने अध्ययन किया और उनमें उसी के आधार पर ये निष्कर्ष पे पहुंचे कि 10 चरण होते हैं। तो ये जो 10 चरण है इसको आप ऐसे अगर याद रहेगा, अगर याद क्या रहेगा, आप इतना तो याद करने की कोशिश करिए। अगर ये याद नहीं रहेगा तो आगे भी हम डिस्कस करने जा रहे हैं, लेकिन इनको ऐसे आप अगर लिख देंगे तो बहुत अच्छा रहेगा। तो ये 10 चरण कौन से हैं हम देखने जा रहे हैं। यहाँ पर आप इतना भी ये भी ऐड कर सकते हैं कि समाजशास्त्री और मनोवैज्ञानिक दृष्टिकोण से इन्होंने इसकी बातें की हैं। तो आइए देख लेते हैं। पहला चरण इन्होंने बताया आवश्यकता की चेतना।
यानी समुदाय के अंदर या बाहर, चाहे समुदाय के अंदर की बात करें और चाहे समुदाय के बाहर की बात करें, या मतलब यहाँ पे कोई व्यक्ति आवश्यकता का प्रकटन करता है जो बाद में एक निश्चित परियोजना का रूप ले लेती है। यानी कि शुरुआत जो होती है वो आवश्यकता से होती है। आवश्यकता नहीं होगी तो परियोजना कैसे बनेगी? परियोजना क्यों? आवश्यकता को पूरा करने के लिए। और ये आवश्यकता आपको पहले ढूंढनी पड़ेगी। तो ये पहला चरण हो गया। आवश्यकता की चेतना का प्रसार समुदाय के अंदर कोई समूह या संस्था के अंदर कोई नेता अपने समूह या समूह के एक भाग को इस आवश्यकता की वास्तविकता के विषय में विश्वास दिलाता है। अब ये वास्तविक में वास्तविकता क्या है इस आवश्यकता की, वास्तव में ये आवश्यकता है कि नहीं है, ये कौन विश्वास दिलाएगा? समूह या संस्था के अंदर कोई नेता होगा, चाहे उसके एक भाग को या पूरे समूह को इसका विश्वास दिला देगा। मान लीजिए कि ये समूह है और समूह की कुछ आवश्यकता है, तो पहले इसको बताना पड़ेगा कि ये समूह में क्या आवश्यकताएं हैं, ठीक है ना। तो चाहे पूरे में और चाहे कुछ भाग में एक नेता नेतृत्वकर्ता का गुण इसमें होगा, वही ये काम कर पाएगा। ये दूसरा चरण है। फिर इन्होंने बात की कि आवश्यकता की चेतना का प्रक्षेपण समुदाय का जो समूह आवश्यकताओं की पूर्ति में रुचि रखता है वह आवश्यकता की चेतना का समुदाय के नेताओं पर प्रक्षेपण करता है। तो ये अगली, अगला पॉइंट, आप जैसे कोई पूछ रहा था कि हेडिंग लिख, देखिए लिख सकते हैं, तो हाँ छोटी-छोटी हेडिंग आप ऐसे बना सकते हैं। ये हेडिंग मतलब आप अंडरलाइन करके बना दीजिए, या ब्लैक और ब्लू पेन आप यूज करते हैं नॉर्मली, तो ब्लैक पेन से इसको डाल दीजिए। तो आवश्यकता की चेतना का प्रक्षेपण के अंतर्गत देखें तो समुदाय का जो समूह आवश्यकता की पूर्ति में रुचि रखता है वो आवश्यकता की चेतना का समुदाय के नेताओं पर प्रक्षेपण करता है। ये उन्हीं के शब्द है, इसलिए थोड़े आपसे आपको टफ लग सकते हैं, आप अपने शब्दों में भी लिख सकते हैं। उन्हें आवश्यकता की पूर्ति के लिए तैयार करता है, जिससे आवश्यकता की चेतना एक सामान्य रूप ग्रहण कर ले, यानी कि सब लोग चैतन्य हो जाए, चेतना, चेतना जागृत हो जाए कि आवश्यकता क्या है। फिर अगला चरण है आवश्यकता को तुरंत पूरा करने का भावा, भावनात्मक आवेग। एक भावनात्मक आवेग का उत्पन्न होना और उस आवश्यकता को तुरंत पूरा करने के लिए कुछ प्रभावशाली सहायता जुटाई जाए। जैसे आपको कोई चीज़ पता चली, जैसे आपको फीवर है और फीवर में आपको पता चला कि अब हमको दवाई की ज़रूरत है, आवश्यकता है, तो उस आवश्यकता को आपने पूरा किया और तुरंत फीवर कंट्रोल हो गया। ऐसे त्वरित कार्रवाई। देखिए चिकित्सा का संबंध इस क्षेत्र से बहुत ज़्यादा इसलिए हो जाता है क्योंकि चिकित्सा में बहुत सारी चीज़ें त्वरित गति से की जाती है और बहुत मैनेज तरीके से की जाती हैं, इसलिए यहाँ पे इंपॉर्टेंस बहुत है, बार बार उससे तुलना भी की जाती है। और पांचवा है आवश्यकता की पूर्ति के लिए समाधानों का प्रस्तुतिकरण। तो आवश्यकता की पूर्ति के लिए समाधानों का प्रस्तुतिकरण, जब आपको सम-, आवश्यकता समझ में आ गई तो अब समाधान कैसे किया जाए। जैसे समस्या समझ में आ गई तो अब समाधान कैसे हो, तो उसका प्रस्तुतिकरण करेंगे।
समुदाय के सामने इसको रखा जाएगा कि ऐसे ऐसे इसको किया जाए, बिंदुवार बताया जाएगा, कुछ एक खाका बनाया जाएगा। फिर आवश्यकता की पूर्ति के समाधानों में संघर्ष होगा। अब कोई कोई समाधान बता रहा है या आपके दिमाग में भी कई समाधान आ सकते हैं। अब इसमें क्या होगा कि बेस्ट कौन सा है, कौन सा बेटर है, बेहतर कौन सा है, इसके लिए इसमें संघर्ष होगा। एक समाधान ए है, एक समाधान बी है, एक समाधान सी है। तो इसमें कई बार वोटिंग भी हो सकती है कि आपस में जो समुदाय के लोग हैं उनमें मत देख लिया जाए कैसे कैसे क्या है, तो उसमें पता चला कि बी के पक्ष में ज़्यादा लोग या सबको समझ में आ रहा है कि बी ज़्यादा अनुकूल रहेगा, कम संसाधन के द्वारा और कम समय में किया जा सकता है। इस तरह के पैमाने पे इसको खरा उतार के चेक किया जाएगा और इसी के आधार पर जब संघर्ष होगा तो विरोधी समाधान या सुझावों को प्रस्तुत किया जाएगा और विभिन्न समूह इनमें से किसी एक का समर्थन करेंगे, उसी को चुन लिया जाएगा। अन्वेषण या जांच पड़ताल, अब ये जो हम जहां तक पहुंचे हैं ये देखेंगे कि क्या ये सही है, जांच पड़ताल करके ये सब सारी चीज़ें जानेंगे ना, तो विशेषज्ञों की सहायता से परियोजना या समस्या की जांच की जाती है, जो भी परियोजना बनाई गई है, और जांच करके फिर तय किया जाएगा कि ठीक है अब इसको आगे लागू किया जाए। तो समस्या के विषय में वाद विवाद भी होगा, एक विशाल सभा या कुछ व्यक्तियों के सम्मुख परियोजना या समस्या को प्रस्तुत किया जाएगा। जैसे पूरा सारे लोग बैठे हैं, अब इसमें समस्या को रखा जाएगा और इसमें जो विभिन्न लोग हैं इसमें विचार विमर्श करेंगे, वाद विवाद करेंगे। जैसे आप संविधान सभा के बारे में पढ़ते हैं, संविधान सभा में वाद विवाद होता रहता था, जिससे क्या होता था कि एक अंतिम निष्कर्ष पे हम पहुंचते थे कि आखिर सबसे उचित क्या है। वैसे यहाँ पे भी होगा और वह समूह जो अधिक प्रभाव रखते हैं अपनी योजनाओं की स्वीकृति लेने का प्रयास करते हैं, ठीक है ना। अब ये भी हो सकता है कि एक ही क्षेत्र में कई समूह कार्य कर रहे हों, तो जो समूह ज़्यादा प्रभावशाली होंगे वो अपना प्रभाव उसमें दिखाएंगे। समाधानों का फिर एकीकरण किया जाएगा। जो भी समाधान सुझाव के रूप में सामने आएंगे उनकी परीक्षा करके सभी के अच्छे पक्ष चुनकर एक नया समाधान निकाला जाएगा। यहाँ पर यह नहीं दिखाना है, हम बार बार कह रहे हैं कि कई समूहों में अगर एक ही क्षेत्र में काम कर रहे हैं, ये विभिन्न समूह हैं और इन विभिन्न समूहों में अगर आपस में कुछ कॉपरेशन नहीं होगा तो प्रॉब्लम होगी कि हम अच्छा करें, ये पीछे हो जाए, ये निगेटिव चला जाए, हमारा पॉजिटिव रहे, तो ये नहीं। फिर इनमें से बेस्ट चुना जाए कि जो सबसे अच्छा कर रहा है। सरकारी योजनाएं आप देखिए, टेंडर डलवाया जाता है, जो सबसे कम पैसे में सबसे अच्छा काम करता है उसको दिया जाता है। ठीक वैसे ही आप कुछ इसको मानिए। तो समाधानों का एकीकरण करने के बाद में अस्थायी प्रगति के आधार पर समझौता किया जाएगा। कुछ समूह अपनी अपनी योजना का कुछ भाग त्याग देते हैं, जिसके फलस्वरूप एक समझौता हो जाता है और उसी समझौते के आधार पर कार्य करना आरंभ कर दिया जाता है। जैसे एक समूह ए है, बी है, सी है, कुछ बातें इसको ए की नहीं पसंद है, इसको बी की नहीं पसंद है, इसको सी की नहीं पसंद है, आपस में एक दूसरे से कुछ है, तो थोड़ा थोड़ा इसमें इसको निकाल के और कुछ चीज़ें कॉमन जो होंगी उनको ले लिया जाएगा। अब ये चीज़ें कॉमन होंगी, इसी पे एकजुट होकर कार्य किया जाएगा। उपयुक्त चरणों को बताते हुए लिंड महोदय, लिंडमैन, यहाँ पे मैं ये गलत लिख गया है, लिंडमैन महोदय, तो लिंडमैन महोदय ने ये भी बताया कि आवश्यक नहीं है कि इन चरणों का बिल्कुल ऐसे पालन हो, सभी कार्यक्रम इन चरणों में निश्चित तौर पर पालन करें, ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है। बीच में एक दो चरण मिस भी हो सकते हैं, मिस्ड हो जाएंगे, कुछ डायरेक्ट भी चीज़ें हो सकती हैं, तो ये चीज़ भी हमको ध्यान रखनी है। अब ये तो लिंडमैन महोदय के अनुसार हो गया। क्राश महोदय एक हुए हैं, क्राश महोदय ने भी सामुदायिक संगठन की प्रक्रिया के चरणों को बताने की कोशिश की और इन्होंने इसके छह चरण बताए। प्रमुख रूप से इन्होंने कहा कि इसमें छह चरण होते हैं, सिक्स। ये छह चरण कौन कौन से हम देख लेते हैं। तो सेवा के उद्देश्यों का एक निश्चित कथन एवं वितरण होता है। इन्होंने कहा कि सेवा के जो उद्देश्य हैं उनका एक निश्चित कथन एवं वितरण होता है। सबसे सरल लिंडमैन महोदय का ही है, उसको जरूर आप तैयार कर लीजिएगा, आसानी से याद हो जाएगा, क्रमबद्ध है। और तो जो इनका है उसको तो हमको बात करनी पड़ेगी, अपनी तरफ से इसमें हम कुछ डाल नहीं सकते, बस भाषा चेंज हो सकती है, आप अपनी भाषा में लिख सकते हैं, लेकिन बात वही रहेगी। तथ्यों की खोज की जाती है, समस्याग्रस्त व्यक्तियों की विशेषताओं, सामुदायिक साधनों और सेवाओं की समर्थताएं आदि, ये सारी चीज़ें देखी जाती हैं। फिर साधनों और आवश्यकताओं के बीच वांछित समायोजन के संदर्भ में प्रदान की जा सकने वाली सेवाओं की रूपरेखा तय की जाती है। ये कह रहे हैं कि साधन और आवश्यकताओं के बीच जो वांछित समायोजन है, यानी क्या हम प्राप्त करना चाहते हैं और कैसे साधन है, एक समायोजित तरीके से उनको देखा जाएगा। तो उनके बीच में जो समायोजन होगा तो उनके बीच में तो उनकी सेवाओं की रूपरेखाएं तैयार की जाएगी। अस्थायी योजना और चुनी गई सेवाओं की वैधता का परीक्षण करने के लिए जनता के सामने उसे प्रस्तुत किया जाता है। परीक्षण कैसे होगा? कहने का मतलब उसकी जांच कि लोगों को ये पसंद है कि नहीं है, इससे लाभ होगा या नहीं होगा। जैसे वहाँ पे भी हम अभी जांच की बात कर रहे थे, वाद विवाद के माध्यम से उसको परखने की कोशिश कर रहे थे लिंडमैन महोदय के अनुसार, तो वैसे ही बात यहाँ पे की जा रही है। अस्थायी योजना और चुनी गई सेवाओं की वैधता का परीक्षण करने के लिए जनता के सामने जब प्रस्तुत कर दिया जाएगा, उसके बाद मुख्य योजना, अब एक मुख्य योजना बनाई जाएगी, उसका विकास जो अस्थायी योजना से अलग होगा, जो परीक्षण पर आधारित अनुभवों के कारण विकसित की जाती है, उस पर बातचीत होगी। और अंतिम चरण में इस मुख्य योजना के जो ये रूप, जिस रूप में इसको विकसित किया गया है, इसको ही सेवा में बदल दिया जाता है, यानी कि इसी का क्रियान्वयन किया जाता है, इसी को इम्प्लीमेंट, <clears throat> इसी का इम्प्लीमेंटेशन किया जाता है। और जब इसका क्रियान्वयन होगा <clears throat> या सेवा में इसको कार्यान्वित कर दिया जाएगा, तो इसमें वर्तमान सेवाओं का फिर पुनः संगठन होगा, वर्तमान सेवाओं का स्तर ऊंचा करना, उनका विस्तार करना, बिल्कुल नई सेवाओं का निर्माण करना, ये सब सम्मिलित है। यानी कि <clears throat> जैसे जैसे चीज़ें ज़रूरत हमको पड़ती चली जाएंगी, इसको हम अपडेट करते चले जाएंगे। कहने का मतलब यह है कि समय के अनुसार इसमें हम परिवर्तन करेंगे। हो सकता है कि जब हमने इसको स्टार्ट किया हो तो आवश्यकताएं दूसरी रही हो और आगे चेंज हो गई। तो ये बातें थी क्रॉस महोदय के अनुसार। <clears throat> तो लिंडमैन और क्रॉस महोदय के अनुसार हमने देख लिया। शब्द तो हमारे पास पर्याप्त हो गए हैं आंसर लिखने के लिए, लेकिन हम यहाँ पे थोड़ा सा एक तुलना कर लें। टेलर महोदय ने सामुदायिक विकास सामुदायिक विकास के कुछ चरण बताए हैं, कुछ विधियों की व्याख्या की है। तो जो उन्होंने चरण बताए और विधियों की व्याख्या की, उसको यहाँ पर आप ऐसे लिख सकते हैं कि समुदाय के चरणों और विधियों से वो मेल खाते हैं। उन्होंने इस, इसकी जो बात की थी वो सामुदायिक विकास के संबंध में की थी, सामुदायिक विकास के संदर्भ में। लेकिन यहाँ पर ये जो सामुदायिक विकास है, ये समुदाय संगठन के बारे में भी ये जो टेलर महोदय ने बताया चरणों और विधियों को सामुदायिक विकास के बारे में, वो सामुदायिक संगठन के बारे में भी लगभग मेल खाती है, लगभग इस पर भी लागू की जा सकती है। अगर ऐसी हम तुलना कर देंगे तो निश्चित तौर पर हमारे मार्क्स बढ़ जाएंगे। तो यहाँ पर आप ऐसे लिखेंगे कि सामुदायिक विकास का पहला चरण समुदाय के सदस्यों द्वारा समान अनुभूत आवश्यकताओं के विषय में व्यवस्थित विचार विमर्श करना है। अब अगर टेलर महोदय का ही स्पेशली विचार पूछा जाए, जो कि संभव नहीं है ज़्यादातर, मतलब उम्मीद नहीं है इसकी, संभव क्या, संभव तो कुछ भी हो सकता है, पूछा जा सकता है, तो तो आप ऐसे ही फिर यहाँ तुलना करके लिखेंगे कि ये जो सामुदायिक विकास का पहला चरण है ऐसे ही सामुदायिक संगठन में होता है। नहीं तो आप कह देंगे कि इन्होंने ऐसा ऐसा कहा जो कि लगभग विधियों प्रविधियों से मेल खाता है। फिर उन्होंने दूसरा कहा कि सामुदायिक विकास का दूसरा चरण है समुदाय द्वारा चयन की गई प्रथम स्वयं सहायता परियोजना को पूरा करने के लिए व्यवस्थित नियोजन बनाना। पहले आवश्यकता के विषय में व्यवस्थित विचार होगा। यहाँ पर ऐसे समझिए जो इन्होंने बात कही है, वन मिनट। पहले इन्होंने कहा आवश्यकता, और आवश्यकता के बाद में ये क्या कह रहे हैं कि अब नियोजन प्लानिंग की जाएगी। उसके बाद में तीसरा चरण, ये फर्स्ट हो गया, ये दूसरा हो गया। तीसरा इन्होंने कहा, आप ऐसे सिनॉप्सिस बनाया करिए जैसे कि यहाँ पर मैं थोड़ा सा आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। तीसरा इन्होंने कहा कि स्थानीय सामुदायिक जो समूह होंगे उनकी भौतिक, आर्थिक एवं सामाजिक समर्थताओं को जुटाना और उन्हें गतिमान करना। तो क्या समर्थता है, इस समर्थता के बारे में आप सर्वे करेंगे, उनको जुटाएंगे, फिर इसको आप एक्टिव करेंगे। सामुदायिक संगठन का चौथा चरण समुदाय में आकांक्षाओं का सृजन और समुदाय के सुधार हेतु अतिरिक्त परियोजनाओं को चलाने के लिए निर्णय लेना है। तो जो भी अतिरिक्त परियोजनाएं होंगी उनको चलाने के लिए निर्णय लेंगे और साथ में आकांक्षाओं का जो सृजन, यानी कि जो भी आकांक्षाएं हैं उनका सृजन यहाँ पे किया जाएगा। ठीक है, तो ये चार चरण में ऐसे आप सिनॉप्स कर लिया कीजिए जिससे कि आपको एग्जाम के पहले रिवाइज करने में आसानी हो। तो इस तरह से ये जो सामुदायिक संगठन के चरण थे उसको देखते हुए हमने तुलना भी कर ली है सामुदायिक विकास से। अब एक बात यहाँ पे सामुदायिक विकास टर्म आया है, तो सामुदायिक विकास होता क्या है इसको हम देख लेते हैं। ये अगला टॉपिक है, आपसे शॉर्ट नोट में पूछा जा सकता है। सामुदायिक संगठन और विकास की तुलना भी कराई जा सकती है। सामुदायिक संगठन तो बहुत कुछ आप पढ़ चुके हैं।
और इसको आप तैयार कर लीजिए कम से कम 200 शब्दों में। सामुदायिक संगठन के बारे में अगर आपसे पूछ लिया जाए 300 शब्दों में तो आप लिखने की स्थिति में रहें। सामान्य बातें जो विशेषताएँ के तौर पे, विशेषताओं के तौर पे हम पढ़ते हैं। आइए हम देख लेते हैं कि सामुदायिक विकास क्या होता है। सामुदायिक विकास आप सुनते रहते हैं, योजनाओं परियोजनाओं में आप पढ़ते रहते हैं। यहाँ पर मैं आपसे बताना चाहता हूँ कि सामुदायिक विकास को भी एक प्रक्रिया के तौर पर ही देखा जाता है, जिसके द्वारा सामान्य रूप से आर्थिक और सामाजिक उन्नति करने का प्रयास किया जाता है। बहुत सारी सामुदायिक विकास परियोजनाएँ कार्यक्रम आपने गवर्नमेंट के सुने होंगे, उसमें यही उद्देश्य होता है, यही कार्य उसके जरिए किए जाते हैं, आर्थिक व सामाजिक उन्नयन करना, उन्नति करना, जनता का विकास करना, समाज को उन्नति की ओर लेके जाना। समुदाय स्वयं इन उपायों को करता है ताकि इसकी आर्थिक व सामाजिक स्थिति में सुधार हो सके, यही इसका लक्ष्य है। सामुदायिक विकास में मानव कल्याण के लिए दो प्रकार की शक्तियों का एकीकरण होना आवश्यक है और ये शक्तियां क्या हैं याद रखिएगा। पहला है सहयोग, आत्म सहायता, आत्मसात करने की योग्यता तथा शक्ति, और दूसरा है सामुदायिक तथा आर्थिक क्षेत्र से संबंधित तकनीकी ज्ञान की उपलब्धता। पहले तो सहयोग की भावना, आत्म सहायता, आत्म सात करने की योग्यता होनी चाहिए, पावर होनी चाहिए, शक्ति होनी चाहिए। और दूसरा है कि सामुदायिक तथा आर्थिक क्षेत्र से संबंधित जो तकनीकी टेक्निकल नॉलेज है उसकी, उसका ज्ञान होना चाहिए, नॉलेज होना चाहिए उसका, उस, वो उपलब्ध होना चाहिए। सामुदायिक विकास एक प्रक्रिया है जिसके द्वारा जनता के प्रयासों को शासकीय सत्ता के साथ एकीकृत कर समुदाय की सामाजिक, आर्थिक व सांस्कृतिक दशाओं में सुधार लाया जाता है और सामुदायिक विकास के निम्न तत्व उल्लेखनीय है। यहाँ पर ये तीन, तीन टर्म जो है ये याद रखिएगा, अगर आप ऐसे लिखते हैं तो आप सारे जितने भी डायमेंशंस हैं उसको आप कवर कर रहे हैं, यानी कि सामाजिक, आर्थिक और सांस्कृतिक, ये हर जगह आप इसका उपयोग कर सकते हैं ऐसे ऐसे लिखने में। ये शब्द बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, ये समझ लीजिए आपके कीवर्ड्स हैं और अमूल्य निधि हैं ये। अब कार्यकलाप, इसमें जो सामुदायिक विकास में जो उल्लेखनीय तत्व हैं इसके अंतर्गत आप देखिए तो कार्यकलाप समुदाय की मूल आवश्यकताओं से संबंधित है, जो भी कार्यकलाप है। और ये कार्यकलाप का, ये देखिए छूट गया, कार्यकलाप का इसका इस यहाँ पर कर दीजिए, इसका सीधा संबंध लोगों की अनुभूत आवश्यकताओं से संबंधित है हो, ठीक है। बहुउद्देशीय कार्यक्रम अधिक प्रभावी होते हैं, जो मल्टीपर्पज जो भी कार्यक्रम हम चलाते हैं तो वो बहुउद्देशीय जो अधिक प्रभावी होते हैं, क्योंकि इसके साथ एक कार्यक्रम के जरिए कई चीज़ों को साधा जा सकता है, है ना। तो जैसे कई टॉपिक ऐसे होते हैं जो आप पढ़ते हैं तो वो प्री मेंस में बराबर काम आते हैं, और कई बार आप पढ़ते हैं तो ऐसे आप करते हैं कि यूपीएससी में भी है और पीएससी में भी है, तो ये सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट होती हैं, यूपीएससी में भी है, पीएससी में भी है, ऐसा आप अध्ययन कई बार करते हैं ना, तो ये सारी चीज़ें ऐसे जो बहुउद्देशीय कार्यक्रम होते हैं वो भी अधिक प्रभावी होते हैं। जन समुदाय की मनोवृत्तियों में बदलाव लाना आवश्यक होता है, अगर बदलाव नहीं आएगा तो समस्या का समाधान कैसे होगा। स्थानीय नेतृत्व को प्रोत्साहन दिया जाना चाहिए।
ये सामुदायिक विकास में इसका ध्यान रखा जाता है। फिर महिलाओं तथा युवकों की कार्यक्रम में सहभागिता सफलता की ओर ले जाता है। अगर महिलाओं को आप छोड़ देंगे तो समझ लीजिए कि आपकी बहुत बड़ी आबादी, आधे की लगभग आबादी छूटी जा रही है। तो इनका योगदान होना चाहिए, इनके लिए कार्यक्रम होने चाहिए। और युवक तो कर्णधार ही हैं, राष्ट्र रूपी नौका के भावी नाविक हैं ये सब बच्चे, और जब युवक हो जाते हैं तो ये तो नाविक हो ही जाते हैं। स्वैच्छिक संस्थाओं के स्रोतों का अधिक से अधिक उपयोग किया जाना चाहिए। ठीक है, तो ये कुछ ऐसे तत्व थे जिनके आधार पर सामुदायिक विकास कार्यक्रम चलता है। अब यहाँ पर एक प्रश्न आपसे पूछा जा सकता है कि सामुदायिक विकास और सामुदायिक संगठन में अंतर होता है, क्या अंतर होता है, ये आपसे पूछा जा सकता है। तो यहाँ पर मैं, मैंने उसको नोट नहीं किया ऐसा, हाँ नोट नहीं है तो मैं ऐसे आपको इसको बोर्ड पे बता दे रहा हूँ। आप कॉपी पेन उठा के इसको फटाफट नोट कर लीजिए, चार चार पाँच पाँच पॉइंट आप दोनों के बारे में नोट कर लेंगे तो हो जाएगा। ठीक है, आप हेडिंग ये डाल लीजिए, सामुदायिक विकास और सामुदायिक संगठन में अंतर। आप इसको दो तरीके से लिख सकते हैं। एक तरह का आप इधर ऐसे लिख दीजिए सामुदायिक विकास, और एक तरफ आप ऐसे लिख दीजिए सामुदायिक संगठन, ऐसे आप कर दीजिए। और जो सामुदायिक विकास की बातें हैं उसको आप, हम कर ही चुके हैं, लेकिन कुछ पॉइंट आप ऐसे नोट कर लीजिए। और सामुदायिक संगठन के बारे में भी आप बहुत कुछ जानते हैं, लेकिन पॉइंट पॉइंट आप ऐसे नोट कर सकते हैं। तो ये दो ऐसे कर सकते हैं। या दूसरा तरीका ये भी होता है कि आप इसको पैरा में लिख दें, जैसा भी आपको उचित लगे। तो सामुदायिक विकास और सामुदायिक संगठन में जो अंतर है उनमें हम देखें तो सामुदायिक विकास जो है, विकास के बारे में आप लिखिए, ये सरकार द्वारा आर्थिक विकास के लिए चलाए जाते हैं, जनता की, जनता के आर्थिक विकास के लिए चलाए जाते हैं। और किसके द्वारा चलाए जाते हैं? सरकार के द्वारा। ठीक है ना, ये इंपॉर्टेंट है। और यहां पर उद्देश्य क्या होता है, जैसे कार्यक्रम क्या है, किस लिए चलाया जाता है, कौन चलाता है, और तीसरा इसका पर्पस क्या होता है। तो इसका वही है कि आर्थिक विकास करना, उन्नति करना, आर्थिक उन्नति करना, ये आप नोट कर लीजिए। सरकार यहां पर कुछ सेवाएं प्रदान करेगी और जो सामुदायिक संगठन द्वारा, यहां पर सामुदायिक संगठन में आप लिखिए कि जो सामुदायिक संगठन द्वारा जो सेवाएं प्रदान की जाती हैं वो समुदाय के अनुभव की जाने वाली आवश्यकताओं एवं सामुदायिक संसाधनों में, समुदाय की आवश्यकताओं आवश्यकताओं व संसाधनों में समायोजन के द्वारा की जाती हैं। यहाँ पे गवर्नमेंट कुछ कार्यक्रम चलाएगी, कुछ सेवाएँ प्रदान करेगी। यहाँ पर आवश्यकताओं संसाधनों के बीच में समायोजन के द्वारा यह काम किया जाएगा। सामुदायिक एकीकरण और परस्पर सहयोग पर यहाँ पर अधिक बल दिया जाएगा। सामुदायिक संगठन में एकीकरण पर सामुदायिक एकीकरण और सहयोग पर बल दिया जाएगा। आप सब पढ़ चुके हैं, इसमें कुछ नया नहीं है, है ना। अब यहाँ पर एक अंतर आप अगला देखिए, इसको मैं मिटाल दे रहा हूं। यहाँ पर अगला अंतर यह है, सामुदायिक जो विकास है, सामुदायिक विकास में कार्यक्रम जो होगा वो शासकीय तौर पर यानी सरकारी तौर पर होगा। सरकार सरकार इसको चलाएगी निश्चित तौर पर, सरकारी कार्यक्रम होंगे। लेकिन जो सामुदायिक संगठन है यहाँ पर क्या होगा, सरकारी और स्वैच्छिक दोनों हो सकते हैं। यहाँ पे जो कार्यक्रम होंगे, इसी बिंदु में आप लिखिए कि इसमें शासकीय भी हो सकते हैं, सरकारी हो सकते हैं और स्वैच्छिक भी हो सकते हैं। एक ये आप ध्यान रखिए। अगला बिंदु क्या है, सामुदायिक संगठन के जो कार्यक्रम हैं सामुदायिक कार्यकर्ता की सहायता से किए जाएंगे। कार्यकर्ता आपने पढ़ा ही है, सामुदायिक कार्यकर्ता के सहायता से किए जाएंगे, ठीक है। और इसको तो गवर्नमेंट के जो पदाधिकारी और जो भी वर्कर होंगे वो करेंगे, सरकारी व्यक्तियों के द्वारा किए जाएंगे, है ना। यहाँ पे जो दायित्व दिया जाएगा किसको दिया जाएगा, जो गवर्नमेंट वर्कर होंगे। प्राइवेट भी इसमें हायर किया जा सकता है, लेकिन एक नॉर्मली जो बात है। यहाँ पे मेन उद्देश्य क्या है, आर्थिक उन्नति करना। पहले भी हम बात कर चुके हैं, आर्थिक विकास करना, आर्थिक उन्नति करना। और यहाँ पर क्या है, सहयोग को बढ़ावा देना, मनोवृत्तियों में परिवर्तन करना, तो ये सारी चीज़ें यहाँ पर ध्यान में रखी जाएंगी। व्यवहार में परिवर्तन करना, और भी जो आपको नॉलेज है यहाँ पर लिख सकते हैं। यहाँ पर जो फंडिंग होगी निश्चित तौर पर गवर्नमेंट ही करेगी, पहले भी हम बात कर ही चुके हैं सरकारी और स्वैच्छिक में। यहाँ पर अलग से भी धन आ सकता है, ट्रस्ट दे सकते हैं, और भी दान, दान की अवधारणा होती है, दान से मिल जाता है धन। इस तरह से आप, अगर आपसे अंतर पूछा जाता है तो आप बता देंगे।
तो इस तरह से आज ये हमारे ख्याल से सामुदायिक संगठन हमारा लगभग समाप्त हो गया। लगभग का मतलब यहाँ पर ये है कि लगभग हम बात कर सकते हैं कि ये 90 प्रतिशत से ऊपर समाप्त हो चुका है। यहाँ पर 90 प्रतिशत से ऊपर इसको हमने समाप्त कर लिया है। 90 परसेंट हमारा ये कंप्लीट हो गया है। 10 परसेंट जो कुछ भी बचा होगा, जो ऐसा पूछा गया है पुराने ओल्ड ईयर्स के पेपर्स में, चाहे पिछले साल या कहीं भी, तो इसको हम जब क्वेश्चन डिस्कस करेंगे ओल्ड ईयर्स के, आंसर राइटिंग पे जब हम बात करेंगे तो आंसर राइटिंग के तहत हम इसको देख लेंगे, ठीक है ना। और आंसर राइटिंग जो लोग कर रहे हैं उनकी तो तैयारी अच्छे से हो ही रही है, जो लोग नहीं कर रहे हैं वो लोग कोशिश करें कि कम से कम उसका फॉर्मेट तो बनाकर रखें ही, है ना। कोई ज़रूरी नहीं है कि आप उसको पूरा लिखिए, फॉर्मेट बना के आप उसको करिए। तो आंसर राइटिंग बहुत ही महत्वपूर्ण है, आप सबको पता है। तो आंसर राइटिंग के अंतर्गत हम जो भी चीज़ें बची उनको कर लेंगे, ठीक है। और अब हम आगे नया टॉपिक सिलेबस के अकॉर्डिंग स्टार्ट करेंगे नई क्लास से। सेकंड पेपर में परेशान मत होइए, इसको पूरा ही देने दीजिए, तब उसको करते हैं। और कोशिश कर रहा हूँ कि इसको कुछ व्यवस्थित मटेरियल आपके सामने आए। थैंक यू. अच्छा लगेगा तो इसको पसंद कीजिए, कोई क्वायरी होगी तो आप इसको ज़रूर पूछिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचाइए, क्योंकि इसमें बिल्कुल फ्री है, तो आप इतनी मदद लोगों की कर सकते हैं। मदद करना सीखिए जिससे कि लोगों को ज़्यादा लाभ मिले। जब सब कुछ फ्री ही उपलब्ध है तो आप फ्री में मदद भी कर दीजिए थोड़ा। Thank you, thank you very much.